नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आज गांधी जयंती। गांधी जयंती पर प्रदेश भाजपा सेवा और समर्पण कार्यक्रम के तहत राज्य भर में कई कार्यक्रम आयोजित करेगी। इस अवसर पर भाजपा जिलों में स्थानीय उत्पाद बनाने वाले उद्यमियों एवं कारीगरों को सम्मानित करेगी। बता दें, खादी की बिक्री को बढ़ाने के लिए कार्यकर्ता खादी के दुकान के बाहर स्टॉल लगाकर खादी के ग्राहकों का स्वागत करेंगे और खुद भी खादी के उत्पाद खरीदेंगे। भाजपा के राष्ट्रीय महामंत्री एवं झारखंड प्रभारी दिलीप सैकिया भी गांधी जयंती पर सेवा ही समर्पण अभियान के तहत आयोजित होने वाले कार्यक्रम में भाग लेंगे। झारखंड में मानसून पूरी तरह से सक्रिय है। चार अक्टूबर तक पूरे झारखंड में बारिश की संभावना बनी हुई है। अगले तीन से चार दिनों तक राज्य में ये स्थिति बनी रहेगी। बता दें, बंगाल की खाड़ी में बने निम्न दबाव से बारिश हो रही है। राजधानी रांची में शुक्रवार को सुबह से ही रिमझिम बारिश हो रही है। मौसम विभाग के अनुसार उत्तरी एवं मध्य भाग में कहीं-कहीं भारी बारिश हो सकती है। वहीं आज कहीं-कहीं हल्के से मध्य दर्ज के मेघ गर्जन के साथ बारिश हो सकती है। इस दौरान वज्रपात की भी आशंका है। झारखंड के चतरा को बिजली की सौगात। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शुक्रवार को चतरा के इटखोरी में नवनिर्मित ग्रिड सब स्टेशन एवं चतरा लातेहार ट्रांसमिशन लाइन का शुभारंभ कर चतरा जिले को बड़ी सौगात दी। अब इस जिले के बड़े हिस्से को निर्बाध और गुणवत्ता युक्त बिजली मिलेगी। लो वोल्टेज की समस्या नहीं होगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि ग्रिड सब स्टेशन और ट्रांसमिशन लाइन के चालू होने से यहां के लोगों की वर्षों की चिर प्रतीक्षित मांग पूरी हो गई है। अब यहां का हर घर न सिर्फ रोशनी होगा, बल्कि नई ऊर्जा के साथ विकास के रास्ते पर चतरा जिले तेजी से आगे बढ़ेगा। चाईबासा में पोषण माह का समापन। पश्चिमी सिंहभूम जिला अंतर्गत चाईबासा के पिलई हॉल सभागार में राष्ट्रीय पोषण माह 2021 का समापन हुआ। इस मौके पर गर्भवती महिलाओं की जहां गोद भराई हुई, वहीं बच्चों का अन्नप्राशन हुआ। बता दें, इस अवसर पर झारखंड की महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग की मंत्री जोबा मांझी ने शिरकत की। समापन समारोह को संबोधित करते हुए मंत्री जोबा मांझी ने कहा कि हमारा समाज और आने वाला भविष्य पूर्ण रूप से स्वस्थ हो सके, ये हम सब की जिम्मेदारी है। दुमका मेडिकल कॉलेज में सौ सीटों पर नामांकन। Dumka medical college national medical commission ने दुमका मेडिकल कॉलेज में इस वर्ष नामांकन की अनुमति दे दी है। बता दें, वर्ष 2021-22 शैक्षणिक सत्र के लिए यहां कुल सौ सीटों पर नामांकन हो सकेगा। आयोग ने विभिन्न कमियां गिनाते हुए पिछले वर्ष इस कॉलेज में नामांकन पर रोक लगा दी थी। नेशनल मेडिकल कमीशन के अंतर्गत कार्यरत medical assessment and rating board ने कॉलेज के निरीक्षण तथा सामने आई कमियां शीघ्र दूर करने को लेकर कॉलेज प्रबंधन द्वारा अंडरटेकिंग दिए जाने के बाद नामांकन की अनुमति की अनुशंसा की।
जेपीएससी ने निकाली उनचास पदों पर वैकेंसी। झारखंड लोक सेवा आयोग ने गृह विभाग की अनुशंसा पर राज्य विधि विज्ञान प्रयोगशाला में सहायक निदेशक तथा वरीय वैज्ञानिक पदाधिकारियों के उनचास विभिन्न पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू कर दी है। इन पदों पर नियुक्ति के लिए चार से बीस अक्टूबर तक ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। नियुक्ति लिखित परीक्षा, कंप्यूटर दक्षता, साक्षात्कार तथा कार्य अनुभव के आधार पर की जाएगी। केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने सीएम हेमंत को लिखा पत्र। झारखंड के उड़िया भाषियों की विभिन्न समस्याओं को लेकर शुक्रवार को केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखा है। श्री प्रधान ने मुख्यमंत्री से उड़ीसा और झारखंड के साझा इतिहास और राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में निहित मूल्यों को ध्यान में रखते हुए आवश्यक कदम उठाने का आग्रह किया है। पत्र में उड़िया भाषी लोगों के हितों का ख्याल रखते हुए इसमें हस्तक्षेप करने का आग्रह किया है। सरेंडर कर सकता है जेजेएमपी सरगना पप्पू लोहरा। लातेहार के सरैया जंगल में 28 सितंबर को जिस झारखंड जन मुक्ति परिषद के उग्रवादियों से मुठभेड़ में बीएसएफ के डिप्टी कमांडेंट राजेश कुमार शहीद हुए थे, उस उग्रवादी संगठन का सरगना आत्मसमर्पण कर सकता है। बता दें, यह सरगना जेजेएमपी का जोनल कमांडर 10 लाख का इनामी पप्पू लोहरा है। सूचना है कि पप्पू लोहरा अपने दस्ते के कुछ साथियों के साथ आत्मसमर्पण करेगा। इसके लिए उसने बिचौलियों के माध्यम से पुलिस के वरीय अधिकारियों से संपर्क भी साधा है। हालांकि पुलिस के वरीय अधिकारी इसे खारिज कर रहे हैं। चालीसवां एनटीपीसी सीनियर नेशनल तीरंदाजी चैंपियनशिप शनिवार से जमशेदपुर में। टाटा तीरंदाजी अकादमी जमशेदपुर के पच्चीसवीं वर्षगांठ पर चालीसवां NTPC senior Indian round compound और रिकर्व नेशनल पुरुष और महिला तीरंदाजी चैंपियनशिप टाटा तीरंदाजी अकादमी जमशेदपुर में दो से दस अक्टूबर तक आयोजित किया जाएगा। झारखंड में बारह नए केस मिले हैं, जो रांची से पाँच, पूर्वी सिंहभूम से दो, खूंटी से दो, धनबाद से दो, पश्चिमी सिंहभूम से एक मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या सतासी है। भारत में तेईस हज़ार आठ सौ छियानवे नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या दो लाख छियासठ हज़ार सात सौ उनसठ है।